Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. आज है 5 August. इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में पेन पेपर भी रखिएगा, जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जाएगा उसे नोट डाउन भी करते रहिएगा। तो चलिए देखते हैं वर्ड्स। पहला वर्ड है सेक्ट। सेक्ट यहाँ पे नाउन की तरह काम कर रहा है। सेक्ट यहाँ पे नाउन की तरह काम कर रहा है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है an act of dismissing someone from employment. मतलब अगर कोई काम कर रहा है, एम्प्लॉयमेंट है किसी ऑफिस में या किसी ऑर्गेनाइजेशन या किसी इंस्टीट्यूशन में, तो उसे उसके उस काम से डिसमिस कर देना, उससे क्या कर देना, डिसमिस कर देना, उसको बोलते हैं सेक्ट, जिसका हिंदी मीनिंग होता है बर्खास्त। क्या होता है? बर्खास्त कर देना। अगर सिनोनिम्स की हम बात करें तो इसका सिनोनिम्स क्या हो सकता है? तो बैग हो सकता है, क्लोथ हो सकता है, गनी हो सकता है या फिर रैपिंग हो सकता है। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे। ठीक है, अब देखते हैं एंटोनिम्स। तो एंटोनिम्स की बात करें तो कंटामिनेशन, एक्टिवेशन, न्यूनेस या फिर कंटिन्यूएंस, ये सारे क्या हो जाएंगे, एंटोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं, पिक्चर में क्या दिखाया गया है कि बॉस आके किसी एम्प्लॉयमेंट को रिजिग्नेशन लेटर दे रहा है कि तुम रिजाइन कर दो, उसे फायर कर दिया गया, यानी कि वहाँ से क्या कर दिया गया, बर्खास्त कर दिया गया। तो I hope आपको वर्ड समझ में आ गया होगा। वर्ड में हम लोग क्या क्या देखे, तो सबसे पहले वर्ड देखे, उसके बाद ये कि कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, फिर उसका इंग्लिश मीनिंग देखे, हिंदी मीनिंग देखे, साइनोनिम्स और एंटोनिम्स देखे, और लास्ट में रिलेवेंट पिक्चर भी यहाँ पे इंसर्ट कर देते हैं ताकि आप वर्ड को आसानी से विजुअलाइज करके याद कर पाएँ। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है कॉन्फ्रंटेड, जो कि एक वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है come face to face with someone with hostile और आर्गुमेंटेटिव इंटेंट, यानी कि किसी के आमना सामना होना, लेकिन वहाँ पे इंटेंशन कैसा हो, इंटेंट मतलब क्या होता है, इरादा, कि वो होस्टाइल हो। क्या हो, होस्टाइल यानी कि शत्रुता वाला, दुश्मनी वाला, और आर्गुमेंटेटिव जिसमें वो एक दूसरे से आर्ग्यू कर रहे हो उसको बोलते हैं कन्फ्रंटेड, जिसका हिंदी मीनिंग सामना हो, होना होता है, यानी कि जो दुस, दो दुश्मन है अगर वो सामने आमने सामने आएंगे तो क्या होगा, दोनों आपस में लड़ पड़ेंगे या फिर एक दूसरे पे कमेंट पास करेंगे, that is confronted, यानी कि सामना होना। अब देखते हैं इसका सिनोनिम्स। तो सिनोनिम्स की अगर हम बात करें तो एक कॉस्ट, डिफाई, एनकाउंटर या फिर मीट हो जाएगा, ये सारे सिमिलर वर्ड हो जाएंगे। अब देख लेते हैं अपोजिट वर्ड्स। तो अपोजिट वर्ड्स अवॉइड हो जाएगा, डॉज हो जाएगा, इवेड हो जाएगा या फिर सरेंडर हो जाएगा, ये सारे अपोजिट वर्ड हो जाएंगे कन्फ्रंटेड के। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दो जन आपस का आमना सामना हुआ है, यानी कि दोनों लोग आपस में सामना कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि ये दोनों के बीच में क्या है, मान लीजिए दुश्मनी है और दोनों एक दूसरे के सामने जब आएंगे तो वो क्या करेंगे, कन्फ्रंट करेंगे, यानी कि वहाँ झगड़ा भी हो सकता है या फिर आर्ग्यू भी हो सकता है।
तो चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है इविक्शन। इविक्शन की बात करें तो इसके लास्ट में आई ओ एन आया है। तो यहाँ से आपको नोट करना है कि जब भी वर्ड के लास्ट में आई ओ एन दिखे, वर्ड नाउन की तरह काम करता है। चलिए इसका मीनिंग देखते हैं। इसका मीनिंग होता है the action of expelling someone from a property, यानी कि मान लीजिए कि कोई बहुत ब-, बड़ा पैसे वाला है, ठीक है, तो उसमें जो उसका हिस्सेदार होगा उसको वहाँ से एक्सपेल कर देना, यानी कि निष्कासित कर देना, उसको बोलते हैं इविक्शन। जैसे होता है ना कि फैमिली का जो पूर्वज का जो धन होता है वो उसके आने वाले जो संतान होते हैं उन्हें बांट दिया जाता है, ठीक है। तो अगर उसमें से कोई ऐसा है जो कुछ अपने फैमिली के लिए अच्छा नहीं किया है तो उसको वहाँ से उसमें से निष्कासित कर देना, एक्सपेल कर देना, उसको इविक्शन बोला जाता है, जिसका हिंदी मीनिंग निष्कासन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निष्कासन। अगर सिनोनिम्स की हम बात करें तो डिस्पोजिशन, इजेक्शन, एक्सपल्जन या फिर आउस्टर, ये सारे सिमिलर वर्ड हो जाएंगे। अब अपोजिट वर्ड्स देखते हैं तो एडमिटेंस, बोर्डिंग, इंक्लूडिंग या फिर लीजिंग हो जाएगा, ये सारे अपोजिट वर्ड्स हो जाएंगे, ठीक है। तो किसी को उसके घर से बेदखल कर देना, ठीक है, उसके ज़मीन, घर जो भी प्रॉपर्टी है उसे बेदखल कर देना, that is eviction. Next word दिया गया प्रोविजन। प्रोविजन भी नाउन की तरह काम कर रहा है आई ओ एन की वजह से। इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है the action of providing और सप्लाइंग समथिंग फॉर यूज, यानी कि कोई चीज़ प्रोवाइड करना, प्रदान करना या सप्लाई करना ताकि उसे यूज किया जा सके। जैसे मान लीजिए कि गवर्नमेंट राशन सप्लाई करती है सस-, कम पैसों में ताकि लोग अपना खान पान मतलब खा पी के जीवन यापन कर सके। तो प्रोविज़न मतलब क्या हो गया? प्रावधान हो गया, एक तरह का प्रावधान जिसमें कोई चीज़ प्रोवाइड या सप्लाई किया जा रहा है ताकि आप उसका इस्तेमाल कर सकें। जैसे कहीं कहीं पानी भी पीने को नहीं मिलता है तो गवर्नमेंट क्या करती है, वहाँ हमेशा पानी का टैंकर भेजती है और जो पा-, साफ पानी, ताकि लोग उसको लेके अपने घरों में रख के उसका इस्तेमाल करें। चलिए सिनोनिम्स देखते हैं। तो सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? अरेंजमेंट हो जाएगा, प्लान हो जाएगा, अकाउंटरमेंट हो जाएगा या फिर कैटरिंग हो जाएगा। ये सारे सिमिलर वर्ड हो गए। अब एंटोनिम्स देखते हैं। एंटोनिम्स रिमूवल, टेकिंग या फिर पॉइजन हो जाएगा, ठीक है। रिमूवल, टेकिंग या फिर पॉइजन, ये सारे एंटोनिम्स हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं राशन का बात हो रहा था तो यहाँ पे हम फूड ग्रेन लगा दिए हैं, यानी कि जो भी है खाने का सामान, अनाज वगैरह, ताकि देख के आप समझ पाएँ। तो गवर्नमेंट क्या करती है, अनाज सप्लाई करती है, लोगों को पहुंचाती है कम दामों में। जिसके घर राशन कार्ड होता है वो राशन लेके अपना जीवन यापन करते हैं। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है रिजोल्यूशन, जो कि नाउन की तरह काम कर रहा है, जिसके मीनिंग की बात करें तो मीनिंग होता है admirably purposeful, determined and unwavering. मतलब कोई चीज़ जो एडमायरली पर्पसफुल हो, जिसका कोई ना कोई उद्देश्य हो, डिटरमाइंड हो, यानी कि दृढ़ हो, दृढ़ संकल्पित हो, उसको रिजोल्यूशन बोलेंगे, जिसका हिंदी मीनिंग होता है दृढ़। क्या होता है? दृढ़ होता है। अब इसके सिनोनिम्स की बात कर लेते हैं तो एडामेंट हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा, करेजियस हो जाएगा या फिर ऑब्स्टिनेट हो जाएगा। यहाँ पे करेजियस में आप देख रहे होंगे लास्ट में ओ यू एस आ रहा है, तो यहाँ से आप नोट डाउन कर लीजिएगा कि जब भी वर्ड के लास्ट में ओ यू एस दिखे वर्ड एडजेक्टिव की तरह काम करेगा। अब एंटोनिम्स देख लेते हैं, तो एंटोनिम्स एफ्रेड हो जाएगा, एग्रीबल हो जाएगा, कॉम्प्लासेंट हो जाएगा या फिर कोऑपरेटिव हो जाएगा। यहाँ पे बी एल ई आ रहा है एग्रीबल में, ठीक है, एग्रीएबल में बी एल ई आ रहा है, जो कि ये भी एक एडजेक्टिव सफिक्स है, ठीक है, तो इसे भी नोट डाउन कर लीजिएगा। चलते हैं आगे, होमवर्क का बात कर लेते हैं। तो होमवर्क में आपको यही बोलते हैं कि जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जा रहा है कोशिश कीजिए उससे सेंटेंस बनाने का, ठीक है, क्योंकि सेंटेंस बनाने से एक तो आपको वर्ड जल्दी से याद हो जाएगा और आपका जो थिंकिंग कैपेसिटी है वो भी बूस्ट होगा। तो ये काम जरूर करना है, सेंटेंस बनाना है और उससे कमेंट सेक्शन में भी टाइप कीजिएगा। जितना आप सेंटेंस बनाते हैं वो आपके लिए बेहतर होगा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है एग्रीगेटर्स। एग्रीगेटर्स यहाँ पे नाउन की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है a website or program that collect related items of contents and display them और लिंक टू देम। यानी कि देखिए एग्रीगेटर्स मतलब होता है एक तरह का वेबसाइट या कोई प्रोग्राम जो कलेक्ट करता है, यानी कि संग्रहित करता है, जो भी रिलेटेड टर्म्स है, कंटेंट्स है, उसे डिस्प्ले करता है, उसको एग्रीगेटर्स बोलते हैं। यानी कि समूहक इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, जो मतलब कोई चीज़ कलेक्ट करके एक जगह दिखा रहा है, ठीक है। सिनोनिम्स की अगर हम बात करें तो एग्रीगेट, एकुमुलेशन, ग्रुपिंग या फिर असेंबलेज, ठीक है। एग्रीगेट, जैसे आप एग्रीगेटर, जैसे मार्क्स का कोई पूछता ना कि आपका एग्रीगेट परसेंट कितना आया, तो अलग-अलग सब्जेक्ट का हम लोग एक साथ कंबाइन कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि मैथ में आपका 90 नंबर्स आया था, ठीक है, साइंस में 80 आया था, एसएसटी में 75 आया था, तो इन सबको एक साथ ऐड करके जो कंप्लीट ओवरऑल परसेंटेज बनता है उसको एग्रीगेट बोला जा रहा है, ठीक है। यानी कि पूरा बताया गया। तो एग्रीगेट मतलब समझ गए, सबको समूह में ला के तब बताना। एकुमुलेशन, एकुमुलेशन मतलब होता है इकट्ठा करना, क्या होता है, इकट्ठा करना, ठीक है। एकुमुलेट मतलब इकट्ठा करना, ग्रुप मतलब तो जानते ही हैं कि समूह, ग्रुपिंग करना यानी कि समूहिंग करना। असेंबल मतलब क्या होता है, इकट्ठा होना, एक जगह एकत्रित होना, ठीक है, क्या होना, एकत्रित होना। तो समझ में आ गया होगा इसका मीनिंग। अब अपोजिट वर्ड देखते हैं तो अनकम्बाइंड यानी कि जो अलग हो, कंबाइंड नहीं हो। इंडिविजुअल मतलब एक एक बंदा, पार्ट मतलब अलग, पार्टिकुलर यानी कि जो एक एक आदमी का बात हो रहा, तो ये सारे अपोजिट वर्ड्स हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे एग्रीगेटर्स का मतलब समूह का बात हो रहा था, पूरे एक साथ। नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड दिया गया इम्पोज, जो कि वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है to make a law, rule, opinion etcetera be accepted by using your power और अथॉरिटी। यानी कि एक तरह का कोई नियम लाना, ठीक है, नियम कानून या ओपिनियन जो भी उसको इम्पोज करना यानी कि लागू करना। और अगर आपके पास पावर है यानी कि शक्ति है, अथॉरिटी यानी कि अधिकार है, तो उसके वजह से लोग उसे क्या करें, एक्सेप्ट करें, उसको बोलते हैं इम्पोज, यानी कि आरोपित करना, कोई चीज़ नया नियम लागू कर देना, आरोपित कर देना।
सिनोनिम्स की अगर हम बात करें तो फोइस्ट, फोर्स, थ्रस्ट या फिर इन्फ्लिक्ट हो जाएगा, ठीक है। फोइस्ट, फोर्स, थ्रस्ट या फिर इन्फ्लिक्ट हो जाएगा। अब एंटोनिम्स की बात कर लेते हैं तो डिसऑर्डर हो जाएगा, डिस्प्लेस हो जाएगा, फोर्स हो जाएगा या फिर ओवरलुक हो जाएगा। तो ये सारे अपोजिट वर्ड्स हो जाएंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है कंट्रावेंशन। कंट्रावेंशन यहाँ पे नाउन की तरह काम कर रहा है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है the act of doing something that law और rule does not allow और एन इंस्टेंस ऑफ दिस, यानी कि ऐसा काम जो आप कर रहे हैं जिसमें जो नियम है, कानून है, वो अलाउ नहीं करता वो चीज़ करने के लिए, उसको बोलते हैं कॉन्ट्रावेंशन, जिसका हिंदी मीनिंग होता है उल्लंघन करना, किसी चीज़ को उल्लंघन करना। यानी कि कोई नियम है, नियम के आप खिलाफ जा रहे हैं, इसका मतलब कि आप उस नियम का उल्लंघन कर रहे हैं, तो वहाँ पे कॉन्ट्रावेंशन वर्ड यूज होगा। सिनोनिम्स की अगर हम बात करें तो ब्रीच, इन्फ्रिंजेंट, कॉन्फ्लिक्ट या फिर डिस्प्यूट हो जाएगा। ब्रीच, इन्फ्रिंजेंट, कॉन्फ्लिक्ट या फिर डिस्प्यूट, ये सारे सिनोनिम्स हो जाएंगे। एंटोनिम्स की बात करें तो एग्रीमेंट, हार्मनी, ओबेडियंस या फिर पीस हो जाएगा, ठीक है, ये सारे एंटोनिम्स हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे दिखाया गया है कि यहाँ पे ट्रैफिक रूल मतलब ट्रैफिक है और यहाँ पे ये गाड़ी उसे क्रॉस कर दी, यानी कि उस ट्रैफिक रूल को ब्रेक कर दिया, तो ये क्या किया, ट्रैफिक रूल का उल्लंघन किया, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है प्रोलॉन्ग्ड, जो कि एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है continuing for a long time, मतलब कोई चीज़ जो लंबे समय तक कंटिन्यू है, जारी है, उसको बोलते हैं प्रोलॉन्ग्ड, जिसका हिंदी मीनिंग लंबा हो जाएगा। जैसे गर्मी का ले ले, अभी गर्मी कितना टाइम से चल रहा है, बहुत लंबा इस बार गर्मी चला, अभी भी अगस्त आ गया है और अभी भी गर्मी उतना ही उसी मतलब लेवल पे है जितना कि जून जुलाई में होता है। <clears throat> सिनोनिम्स की अगर हम बात करें तो डल, लेंथन, प्रोट्रैक्टेड या फिर लेंदी, यानी कोई चीज़ जो डल हो, लेंथन यानी कि लंबा, प्रोट्रैक्टेड, लेंथी, उसको बोलते हैं प्रोलॉन्ग्ड। अब एंटोनिम्स देखते हैं तो शॉर्ट एंड यानी कि जो चीज़ छोटा हो, कंसाइज हो, सुसिएंट या फिर टर्स, तो ये सारे अपोजिट वर्ड हो जाएंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे ये बंदा क्या कर रहा है, लंबे समय से काम कर रहा है, ये मतलब काफ़ी लंबा टाइम से काम कर रहा था, इस वजह से वो थक गया है। तो इस तरह आप देख सकते हैं पिक्चर में, पिक्चर को देखिए, रिले उसको रिलेट कीजिए और वर्ड को याद कीजिए। अगला वर्ड है रिट्रेटेड। रिट्रेट्स यहाँ पे वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है से समथिंग अगेन और a number of times typically for emphasize और क्लैरिटी, यानी कि किसी चीज़ में क्लैरिटी लाने के लिए या उस पर जोर डालने के लिए बार बार उसी चीज़ को दोहराना, ठीक है, बार बार उसी चीज़ को दोहराना, उसको बोलते हैं रिट्रीट्स। जैसे इसका हिंदी मीनिंग देखें तो दोहराया हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो रिपीट, रीस्टेट, रिटेल या फिर इट्रीट, ये सारे क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। एंटोनिम्स की अगर हम बात करें तो इसका एंटोनिम्स क्या क्या हो सकता है, तो डिफर हो सकता है, कोई चीज़ जो अलग हो, अपोज हो या फिर रिवर्स हो, उसको बोलते हैं एंटोनिम्स। जैसे यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं कि ये किस चीज़ का सिंबल है कि कोई चीज़ जो बार बार रिपीट हो रहा हो, यानी कि इसका साइकिल चल रहा हो, चल रहा हो, चल रहा हो। जैसे मान लीजिए कि अगर हम लोग कोई गाना सुनते हैं तो एक बार दो बार में समझ में नहीं आता है, जो रैप वाला गाना होता है तो उसको हम लोग बार बार सुनते हैं कि आखिर उस रैप में क्या बोला जा रहा है, तब हमें वो क्लैरिटी मिल जाता है, ठीक है। या फिर कोई टॉपिक है जिस पे आपको बात करना है, ठीक है, तो उस टॉपिक को हम लोग बार बार वहाँ पे मेंशन करते हैं, उसको एम्फेसाइज करते हैं ताकि उस पर जोर जाए, इसलिए उसको रिट्रीट बोलेंगे। जैसे सफाई अभियान के बारे में आपको बोलना है, कहीं पे स्पीच देना है, तो आप बार बार सफाई अभियान को मेंशन करेंगे ताकि लोगों को पता चले कि हाँ यहाँ पे जो बात हो रहा है सफाई अभियान का बात हो रहा है, साफ सफाई का बात हो रहा है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी तरह आप वर्ड को समझिए और रोज़ डेली सेशन लग, लगाइए, जो भी आपको होमवर्क में दिया जा रहा है उसे कंप्लीट कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching, जय हिंद।